हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल nainschool पर हार्दिक स्वागत है। आज के अपने इस वीडियो में हम बात करेंगे Supreme Court ने लॉन्च किया ONLINE RTI portal. जी हाँ, Right to Information यानी सूचना का अधिकार। सूचना के अधिकार के तहत अब तक आपको कोई भी जानकारी मंगानी होती थी तो आप क्या करते थे, आप post से अपना जो एप्लीकेशन है वो भेजते थे कि भाई हमें इसके बारे में जानकारी चाहिए, जिसमें डिले हो जाता था। तो अभी Supreme Court ने जो ONLINE portal है वो जारी कर दिया है RTI के लिए। तो क्या है इसमें आपको जानने के लिए जानेंगे इस वीडियो में कि Right to Information जो ONLINE portal है Supreme Court का वो किसके लिए है, कैसे यूज़ करना है और कैसे आप यहाँ पर अपनी RTI लॉन्च कर सकते हैं, कैसे RTI लगा सकते हैं। देखिए, Supreme Court ने लॉन्च किया है ONLINE portal जो हेल्प करेगा citizens की file and assess applications. देखिए, आपको RTI लगानी है, आपको RTI file करनी है तो उसके लिए, या आपने एप्लीकेशन ऑलरेडी लगा रखी है उसका क्या स्टेटस है, एसेस द एप्लीकेशन, ये दोनों जानकारी आप यहाँ से प्राप्त कर सकते हैं under the RTI Act. On Thursday CJI said, before we start with the mentioning of cases, I wanted to say that RTI portal is ready. उन्होंने कहा कि RTI portal जो है वो ready है। It will start working in 15 minutes in case there are some problem. देखिए, इनिशियली कोई चीज़ शुरू होती है तो उसमें कुछ ना कुछ ऐसी टेक्निकल खामियां या किस तरह की परेशानी देखी जा सकती है। अगर आपके सामने कुछ ऐसी प्रॉब्लम आती है, आपको लगता है, तो देखिए आप हमें बताइए, हम इसको सोल्व करेंगे और हमें खुशी होगी कि हम इसको सोल्व कर पाएंगे। तो अब सवाल उठता है कि ये जो ONLINE RTI portal है ये है क्या? तो online RTI portal has been initiated to make it convenient for people to access information about the Supreme Court. देखिए, RTI portal के तहत हमें किसी भी विभाग के विषय में जानकारी प्राप्त करनी होती थी, कुछ भी ऐसी information थी जो हम लेना चाहते थे। अभी हम जो बात कर रहे हैं वो कह रहा है कि इस RTI portal के तहत आप जो information access कर सकते हैं about the Supreme Court, यानी इसके द्वारा आप केवल Supreme Court से जुड़ी हुई कोई भी जानकारी मांग सकते हैं। So far RTI applications at the Supreme Court had to be filed only via post. देखिए, अभी तक क्या होता था, अभी तक होता ये था कि आपको कोई भी RTI से जानकारी चाहिए Supreme Court से तो आपको ऑनलाइन post के थ्रू अपनी एप्लीकेशन भेजनी पड़ती थी, जिसमें आपको टाइम लग जाता था। इस टाइम को ख़त्म करने के लिए, क्योंकि ज़माना जो है, टेक्नोलॉजी जो है, जो कम्युनिकेशन है वो बहुत फास्ट हो चुका है, तो इन सब चीज़ों को देखते हुए यहाँ पर ONLINE RTI की रिक्वायरमेंट देखी जा रही थी। इसके रिगार्डिंग आप देखेंगे कि काफ़ी आरटीआई के लिए पीआईएल दाखिल की गई थी, जनहित याचिकाएं, कि जो ज़माना चल रहा है, जिस हिसाब से टेक्नोलॉजी आगे बढ़ रही है, online RTI portal supreme court का होना चाहिए। तो देखिए उन्होंने इसी चीज़ को ध्यान में रखते हुए ऑनलाइन आरटीआई पोर्टल शुरू कर दिया है। Earlier last week the bench headed by the CJI was hearing a petition filed by two law students Akriti Agarwal and Lakshya Purohit. उन्होंने कहा कि practically ready for being launched, की जो एप्लीकेशन है वो लॉन्च के लिए बिल्कुल रेडी है। The online portal is likely to streamline response of the Supreme Court under the RTI Act. अब सवाल उठता है how does the online portal work, ये काम कैसे करेगा। देखिए आपके सामने एक यहाँ पर वेबसाइट दिखाई दे रही होगी, इस वेबसाइट का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। आप जैसे ही इस पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने आरबीआई का जो पोर्टल है, जो R T, R T I, sorry, R T I का जो पोर्टल है वो आपके सामने यहाँ पर खुल जाएगा। Essentially the process of filing an RTI in the Supreme Court is the same as how one normally files the application. जो अभी तक हम अपनी एप्लीकेशन बाय पोस्ट भेजते थे, सेम वही प्रोसेस है, इसमें कोई चेंज नहीं है। This web portal can be used only by the Indian citizens. देखिए सबसे इंपॉर्टेंट यहाँ पर बात क्या है, इसको केवल भारतीय नागरिक ही यूज कर सकते हैं to file RTI applications, first appeals and to make payment of fees and copying charges under the RTI Act जो 2005 में आया था। The websites make it clear that only those who wish to obtain information on the Supreme Court can access it. देखिए यहाँ पर कई बार बताया गया है कि अगर आपको सुप्रीम कोर्ट से रिलेटेड कोई जानकारी चाहिए तभी इसको आपको एसेस करना है। अगर और भी कोई जानकारी आपको चाहिए सेंट्रल या स्टेट गवर्नमेंट की, तो जो उनके यहाँ पर तरीके चल रहे हैं, जो अथॉरिटीज़ हैं, जो तरीका है, आप उन तरीकों को ही फॉलो कर सकते हैं। An applicants first register themselves in the web portal. जैसे ही आप इस वेब पोर्टल पर क्लिक करेंगे आपके सामने एक पोर्टल खुल जाएगा। आपको उसमें सबसे पहले अपने आप को रजिस्टर्ड करना है। देखिए यहाँ पर बोला गया है while registering the account it is mandatory to provide your address proof. आपको अपना एड्रेस प्रूफ देना मैंडेटरी है। तो जैसे ही आप उस पर जाएंगे, देखिए उसमें आपके कुछ पहले 8-10 पॉइंट होंगे, उनको आप पढ़ के जस्ट ओके करके आगे चलेंगे तो लॉगिन और रजिस्टर के लिए आपके पास ऑप्शन आ जाएगा। आप अपने ईमेल या मोबाइल से यहाँ पर रजिस्टर कर सकते हैं। ये देखिए रजिस्टर के लिए जैसे नॉर्मल हम एप्लीकेशन बनाते हैं कोई भी, जीमेल पे अकाउंट बनाते हैं, किसी भी टाइप से सेम। तो यहाँ पर आपको साइन अप करना है। जैसे ही साइन अप पे क्लिक करेंगे तो आपके सामने कि ये पेज खुल जाएगा। आपको अपना नाम, gender, citizenship, address, country, pin code, state, address proof, देखिए यहाँ पर आपको अपना एड्रेस प्रूफ लगाना होगा, मोबाइल नंबर, ईमेल आईडी, उसके बाद in case of below poverty level, देखिए आपको दस रुपये देने हैं। अगर आप बीपीएल कैटेगरी के हैं तो आपको वो भी नहीं देना, यानी आपके लिए फ्री ऑफ कॉस्ट रहेगा ये। तो यहाँ पर अगर आप यस कर देंगे तो आपके सामने आ जाएगा कि अपना बीपीएल कार्ड नंबर डालिए और उसका आपको यहाँ पर अपना जो स्कैन कॉपी है वो लगानी होगी। उसके बाद आप गेट ओटीपी पर जाएंगे तो आपका ओटीपी आ जाएगा। उसके बाद आपका जो लॉगिन है, कह सकते हैं साइन अप, वो कंप्लीट हो जाएगा। उसके बाद आप अपना एप्लीकेशन जो है फर्दर फाइल करना है या एसेस करना है वो चेक कर सकते हैं। After clicking the submit button the applicant has to fill in the required details on the page. जो मैंने आपको बताया कि जो भी रिक्वायर्ड डिटेल्स है वो आप भर सकते हैं। जो भी सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट होगा उसका साइज वहां पर आप देखेंगे तो वन एम बी से कम होना चाहिए। जो फी आपको बताया मैंने, आप इंटरनेट बैंकिंग के थ्रू, क्रेडिट कार्ड और डेबिट कार्ड, मास्टर वीज़ा और यूपीआई के तहत यहाँ पर पे कर सकते हैं। टेन रुपीज़ आपको पे करना है और अगर आप बीपीएल हैं, बिलो पॉवर्टी लेवल हैं, तो आपको इसके लिए कोई भी पेमेंट नहीं करना होगा। लेकिन आपको बीपीएल सर्टिफिकेट जो भी गवर्नमेंट के द्वारा इश्यू किया गया है उसका आपको नंबर भी देना होगा और वहाँ पर उसकी स्कैन कॉपी भी लगानी होगी। On successful submission of an application, जैसे ही आपने ओटीपी के बाद अपनी एप्लीकेशन सबमिट कर दी है, उसके बाद में आपके पास एक रजिस्ट्रेशन नंबर आ जाएगा या डायरी नंबर आ जाएगा, वो अपने पास आपको संभाल कर रखना है फर्दर रेफरेंस के लिए, फर्दर कोरस्पॉन्डेंस के लिए। देखिए आपने पेमेंट किया, कभी-कभी क्या इशू होता है कि पेमेंट करने के बाद आपका पैसा डिडक्ट हो जाता है अकाउंट से, लेकिन आपके पास मैसेज नहीं आता, कंफर्मेशन नहीं आता है। तो देखिए 24 से लेके 48 आवर्स तक आप उसका वेट कर सकते हैं, ठीक है। उसके बाद ही आपको देखना है कि पैसा या तो वापस आएगा, अदरवाइज वो आपका कंप्लीट हो जाएगा। अब बात आती है कि when we can expect a response. देखिए हम इसका रिप्लाई कब चाह सकते हैं, कब चाह सकते हैं कि भाई हमें रिप्लाई इसका मिल जाएगा। देखिए अगर हम कानून की बात करें तो आरटीआई जो है उसका 30 दिन के अंदर रिप्लाई देना होता है, लेकिन अगर कोई ऐसा केस है जो लाइफ और डेथ का केसेस है तो वहां पर विद इन 48 आवर्स यहां पर रिप्लाई देना होता है। तो द पब्लिक इंफॉर्मेशन ऑफिसर, जो पीआईओ ऑफिसर है, is bound to furnish information sought under the RTI Act within 48 hours if it concerns life और लिबर्टी ऑफ ए पर्सन। यदि कोई बंदा की लाइफ और लिबर्टी का सवाल है तो वहां पर 48 आवर्स में इसका रिप्लाई देना जरूरी है। यहाँ पर देखिए जो 2010 में सीआईसी थे उन्होंने एक पर क्या है यहाँ पर 50,000 का फाइन लगाया था, क्योंकि कोई इन्फॉर्मेशन मांगी गई थी एक पेशेंट के द्वारा।
और उसका रिप्लाई विद इन 48 आवर्स के तहत नहीं दिया गया, जो यहाँ पर उसकी लाइफ और लिबर्टी के लिए जो है यहाँ पर कंसर्न बताकर उसको यहाँ पर फाइन लगाया गया था। तो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है कि 30 दिन के अंदर आपका रिप्लाई आएगा। और यहाँ पर अगर हम बात करते हैं कि अगर कोई लाइफ और डेथ से जुड़ा हुआ केस है तो विद इन 48 आवर्स यहाँ पर। और देखिए जैसे ही आप अपना एप्लीकेशन डालेंगे विद इन 15 मिनट्स मान के चलिए कि आपका उस पर काम शुरू हो जाएगा Supreme Court की तरफ से। तो देखिए बहुत ही अच्छी पहल है Supreme Court की तरफ से और ये धीरे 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 कह सकते हैं कि सभी जो विभाग हैं उनमें शुरू होने वाला है, बट स्टार्ट यहाँ पर Supreme Court से हो रहा है। अगर ये जानकारी आपको पसंद आई तो देखिए चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को शेयर करें। चलिए फिर मिलेंगे आपसे। जय हिंद, जय भारत।